पुराने जमाने से हिल स्टेशन की ठंड को कैसे रोका जाता था, हमारे खान पान से आज उस रेसिपी को देखेंगे। लेकिन नानी दादी लोग के कुछ ऐसी रेसिपी होती थी जिससे गर्मी बनी रहती थी और आप दिन भर पहाड़ों में रह सकते थे। आज की सीरीज का एपिसोड नंबर है सोलह। हम पहुंच चुके हैं हिमाचल। तो आज लाई हूँ सिड्डू, जो कि बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। पुराने ज़माने में ये स्ट्रीट साइड नहीं मिलती थी, लेकिन आजकल हर जगह स्ट्रीट साइड ये आपको रेसिपी मिलती है। इसे कैसे खाना चाहिए, कैसे बनाना चाहिए, सारे टिप्स आज दूंगी, क्योंकि ये रेसिपी मैंने जिनसे पूछी है वो शिमला की ही रहने वाली हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि गेहूं का आटा लिया है और मैदे से हम सोचते हैं कि ना बनाएं, तो मैंने गेहूं के आटे से इस सिड्डू को बनाया है। खास तरीके से बनाया है जिससे गेहूं के आटे से भी सिड्डू आपको बहुत अच्छा लगेगा। दो कप मैंने गेहूं के आटे को छान लिया था और इसमें डाल दिया स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी पिसी चीनी डाली है, जैसे आधा चम्मच नमक, एक चम्मच पिसी चीनी, एक टेबलस्पून घी डाला है और वन टीस्पून ईस्ट डाली है। हल्के गुनगुने पानी से इसे गूंथ लिया और इसे मैंने ढककर दो घंटे के लिए रख दिया है। आज यहाँ पर बारिश ज़्यादा है, हो सकता है इतना अच्छे से राइज ना हो, वो बाद में देखेंगे। पहले हम फिलिंग बना लेते हैं। दो घंटे हो चुके हैं, चलते हैं पहले फिलिंग बना लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़। आप इस फिलिंग को उड़द की दाल से भी बना सकते हो। खास तौर से नमकीन जब बनाते हैं तो इसमें लहसुन भी डालते हैं, प्याज भी डालते हैं और इसकी उड़द की दाल की फिलिंग बनाई जाती है और इसे दरदरा कूट के खूब सारे मसाले डाले जाते हैं जिससे ये अच्छी गर्माई दे। आप तो जानते हो ना, उड़द दाल गर्म होती है, सर्दियों में खाई जाती है। तो ये सफ़ेद जो होती है ना उड़द दाल, इसको भिगो के रखना होता है और इससे हम फिलिंग बनाते हैं। पर मैंने सोचा ऐसी लगभग हम फिलिंग फरे में बनाते हैं, क्यों ना कुछ डिफरेंट वहाँ का बनाया जाए। जैसे कि ड्राई फ्रूट हमें गर्मी देते हैं, तो आज की फिलिंग में हम ड्राई फ्रूट डालेंगे। वैसे जो पर्सनली वो लोग डालते हैं ज़्यादातर अखरोट ज़्यादा यूज़ करते हैं, पर आज मैंने कुछ ऐसी चीज़ें भी यूज़ की हैं जो आपको बहुत अच्छी लगेंगी। वहाँ पे पोस्त का दाना और अखरोट बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो आज मैंने क्या किया, मेरे पास थे थोड़े अखरोट कम, तो मैंने अखरोट को दो घंटा पहले भिगो दिया था। करीब वन फोर्थ कप अखरोट लिए और आधा कप ले लिए मैंने पिस्ता, काजू, बादाम, तीनों ही। कुल मिला के पौना कप मेरे पास ड्राई फ्रूट था जिसे मैंने भिगो के रख दिया था। और ये जो खसखस दो चम्मच मैंने भिगो के रखी थी वो भी मैं डाल रही हूँ। ये दो तीन घंटा पहले सारी चीज़ें भीगना बहुत ज़रूरी है। सारा पानी निकाल दिया है, कोशिश करूँगी पानी कम डालकर ही इसे पीस लूँ। और हाँ, इस पूरी सीरीज में मुझे आप सबका सपोर्ट चाहिए। मैं चाहती हूँ इंडिया के सारे स्टेट के फूड के बारे में हम सभी को जानना चाहिए। ये तो तभी पॉसिबल होगा ना जब इन वीडियोस को हम ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे फ्रेंड्स और फैमिली को।
जैसे कि इस वक्त हम हिमाचल में हैं। अब हिमाचल में बारिश और ठंडा मौसम, ऐसे में स्ट्रीट साइड क्या ज़्यादा मिल रहा होगा वो देख लेते हैं। अब यहाँ पर हरा धनिया करीब करीब एक कप डाला है, तीन चार हरी मिर्च डाल दी है, अदरक डाली है, कुछ काली मिर्चें डाली हैं, करीब पंद्रह काली मिर्चें हैं, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सूखा साबुत धनिया है और नमक स्वाद अनुसार है। नमक ज़्यादा न डालें क्योंकि ड्राई फ्रूट में नमक ज़्यादा लगता नहीं है। अब मुझे थोड़ी सी ज़रूरत पड़ रही है तो तीन चार चम्मच पानी डाला है जिससे उसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट हो, और मैं इसे पीस लेती हूँ। पूरा जब इसका पेस्ट मतलब दरदरा चाहिए, एकदम से फाइन पेस्ट नहीं चाहिए, तो कोशिश ऐसा ही करें कि आप पल्स मोड पे बनाएं जैसे बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट ना बन जाए। अब मैंने यहाँ पर एक और भी तरीका ढूंढा है, सिड्डू जब आटे से बनेगा तो इसके लिए ना ये फिलिंग परफेक्ट पूरी नहीं होगी, तो अगर हमें ड्राई फ्रूट का नहीं बनाना है तो हम पनीर से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप पनीर को ग्रेट कर लिया है, उसमें हरा धनिया और चाट मसाला, थोड़ा लाल मिर्च और जीरा पाउडर डाल दिया है। आजकल जो है ना पनीर हर जगह सबको कन्वीनियंट लगता है, तो पनीर भी डाल सकते हैं। मैंने बताया ना वहाँ पे मीठी भी फिलिंग डलती है और दाल की भी डलती है, इस टाइप से ड्राई फ्रूट की भी डलती है खसखस के साथ, जिससे गर्मी दे। ये नानी दादी लोग का ये रेसिपी है, तो हम पनीर के भी बनाएंगे, इसके भी बनाएं। वैसे इन फिलिंग में लहसुन और प्याज भी डाला जाता है, पर पर्सनली मैं नहीं डाल रही क्योंकि उससे ख़राब होने का जल्दी चांस होता है। तो चलिए देखते हैं उस डो को देखते हैं। यहाँ पर देखिए आटा फर्मेंट हो चुका है, पर आ, क्योंकि गेहूं का आटा है तो बहुत ज़्यादा फर्मेंट नहीं होता है गेहूं का आटा, तो मैंने उसे निकाल भी लिया है क्योंकि मुझे तो बनाने भी हैं। तो इसे थोड़ा मैंने अच्छे से मल लिया और मलने के बाद मैंने इसके चार पीस करे हैं। आप चाहें तो गोल गोल बनाएं, छोटे बनाएं, बड़े बनाएं, जैसे बनाएं आपकी मर्जी है। मैं सिड्डू में ना एक तरीका ढूंढा है मैंने कि ना इसको थोड़ा पतला बनाया जाए, क्योंकि मोटा नहीं बनाए तो बहुत बेस्ट है। पतला होगा ना तो स्टीम भी बढ़िया लग जाएगी और ना वो खाने में बहुत अच्छा लगेगा। फिलिंग ज़्यादा क्वांटिटी में डालें। ये देखिए मैंने इसको बहुत मोटा भी नहीं रखा है, पराठे जैसा रखा है। वैसे ना इसे थोड़ा मोटा रखा जाता है। तो यहाँ पर मैंने फिलिंग अच्छी क्वांटिटी में डाल रही हूँ। तीसरे की फिलिंग भी मेरी आधी हो पाई है, एक में पूरा पनीर भर दिया और एक में ये इस तरीके से पनीर और ये सिड्डू की जो मैंने आ, फिलिंग थी वो भर दी है। तो कुल मिला के मेरा काम तो हो गया है। अब यहाँ पर मैंने स्टीमर रख दिया है और दो प्लेटों में भी ऑयल लगा दिया है। ये आटा देखिए कितना बढ़िया नरम है ना, मुलायम है, ये बहुत बढ़िया ब्रेड टाइप बन जाता है। अब इसके दो तरीके बता रही हूँ कि अलग-अलग तरीके से ये लोग कैसे बनाते हैं। तो मैं ना आपको बताऊंगी, मैं अपनी मम्मी के मतलब मेरी मम्मी ना गुड़ की रोटी ऐसे बनाती थी, वो कैसे बनाती थी वो मैं बाद में बताऊंगी। अभी मैं बता रही हूँ कि ऐसे भी बनाया जाता है और वैसे भी बनाया जाता है। अंगूठे से पहले डिज़ाइन दे दीजिए, कोई इसके लिए मोल्ड वगैरह नहीं होता है, और जो नीचे वाला पोर्शन है उसको ऊपर करते जाइए, तो इस तरीके से बढ़िया डिज़ाइन बन जाएगी।
उन्होंने बहुत सारी बातें बताई हैं जो कि मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी जब तक स्टीम होगी। और इसे जाली वाले प्लेट में जो ऑयल लगाकर मैंने रखा था उसमें रख दीजिए। इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगाइए। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा काला नमक, लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा जीरा पाउडर मैंने मिक्स करके रखा है और वो मैंने इसके ऊपर थोड़ा डाला। ये चॉइस आपकी है, कई लोग प्लेन ही रखते हैं, कई लोग मसाला डालते हैं, ये पूरी चॉइस आपकी है। मेरी मम्मी ना गुड़ की जब रोटी ऐसे डबल में बनाती थी ना, हाफ मून में, तो ऐसे ही डिज़ाइन देती थी। तो मैंने सोचा कि मैं ऐसे भी डिज़ाइन दे सकती हूँ। इसे मैं दूसरी थाली में रख रही हूँ। काफ़ी आटा सॉफ्ट है तो मैंने प्लेट में ही सोचा डिज़ाइन बना लेती हूँ। इस तरीके से चार सिड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। काफ़ी हो जाते हैं क्योंकि ये कट कर खाए जाते हैं। इस पर भी मैंने घी लगा दिया है, वही मसाला भी लगा रही हूँ और इसको मैं अब रख रही हूँ स्टीम देने। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं इसे स्टीम देने के लिए। आज एक नई चीज़ बन रही है जो कि हम सभी इंजॉय करेंगे और अगर इस रेसिपी के साथ साथ आप भी बनाने लगेंगे तो आप भी इंजॉय कर पाएंगे। पर इसे ये चेक करना होगा कि ये टूथपिक डाल के देखें, अगर क्लीन आ रही है मतलब ये बन चुकी है। बहुत ही सुपर सॉफ्ट है, ब्रेड जैसी। अभी इसे पाँच मिनट हम और देते हैं, पंद्रह मिनट दे चुकी थी। अब यहाँ पर देखिए सिड्डू बनकर तैयार हो गए। मैंने टूथपिक से भी चेक किया और दिख भी रहे थे कि ब्रेड नुमा बन गए हैं। थोड़ी सी ठंडक आए तो हम इसे निकाल लेते हैं, वरना ब्रेक हो सकते हैं हम। मेरी एक स्टूडेंट थी, करीब मैंने आपको हर बार शेयर की है ये बात कि बीस साल पहले से मैं क्लासेस लेती थी और मेरे पास शिमला से एक बंदी आती थी सीखने, और आज पर्सनली मैंने उनसे बात की और उनसे यही पूछा सिड्डू के बारे में, तो बहुत सारी बातें उन्होंने बताई और उन्होंने ये भी बताया कि ये जो आटा होता है स्पेशली वहाँ मिलता है जिसे रिफाइंड फ्लोर के नाम से बोलते हैं। मैदा भी नहीं होता है, गेहूं का आटा भी नहीं होता है। उसी आटे में हम लोग थोड़ा गेहूं का आटा और मैदा मिला के बनाते हैं, वरना उतना अच्छा टेक्सचर नहीं आता है। अब जैसा भी आया टेक्सचर हमने बड़े दिल से बनाया है, आपने बड़े दिल से इस वीडियो को देखना है, तो इसको तो हमने गेहूं के आटे से बनाया, क्योंकि जो चीज़ मुझे नहीं मिलती मैं समझती हूँ आपको भी नहीं मिलेगी, तो हमें सब्स्टिट्यूट ढूंढना ही चाहिए। एक और बात उन्होंने बताई कि इसको जब हम खाएंगे, वैसे तो मैं चटनी बना रही हूँ इसके लिए, चटनी के साथ खास तौर से गर्म किया हुआ गाय का घी होना जरूरी। गाय भी वहाँ पर वो बता रही थी कि पशुपालन बहुत वहाँ पर ट्रेंड है, तो बाद काफ़ी सारे घरों में ना गाय को पाला जाता है और उसका शुद्ध घी जो होता है वो घरों में यूज़ होता है। पर इन केस नहीं हो तो जो भी है घी गरम करके उसी के साथ खाइए। वैसे आप इसे चटनी के साथ भी अगर खाएंगे मेरे हिसाब से, क्योंकि घी हमने यूज़ किया है, अगर आप डाइट कॉन्शियस हैं तो आप खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर मज़ा तभी आएगा जब वैसे तरीके से खाएंगे। अभी हम बनाते हैं चटनी।
चटनी बनाने के लिए पहला इंग्रेडिएंट है मेरे पास कैरी। पर आप डरना नहीं कि कैरी कहाँ से आए, मेरी टीम मेंबर ही देख रहे हैं कैरी कैरी कहाँ से आएगी। तो मैं क्या करती हूँ ना, स्टोर करके रखती हूँ कैरी। आपको पता है ना, जैसे मैंगो रखती हूँ, कैरी रखती हूँ नमक डालकर। मेरा जो दूसरा चैनल है माँ ये कैसे करूँ, वहाँ पे सारी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। आपने नहीं देखा हो तो ज़रूर जाइए, वहाँ पर बहुत सारी आपके काम की ट्रिक्स मिलेंगी। तो कैरी डाल दिया हमने, नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अमचूर नींबू कुछ भी डाल सकते हो। थोड़ी सी हम अदरक डालेंगे। आप प्याज भी यूज़ कर सकते थे, पर मैंने पूरी रेसिपी में प्याज यूज़ नहीं किया, क्योंकि कई बार मुझे भी ऐसा लगता है कि जो लोग प्याज नहीं खाते वो भी खा बना सकें। धनिया हम डाल देते हैं, नींबू की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने कैरी डाल दी है। इसमें बहुत थोड़ा सा हींग पाउडर डाला है, जीरा डाला है, नमक डाला है और इस चटनी को मैंने पीस लिया है। धनिया इस वक्त थोड़े कम मिल रहे हैं तो मैंने इसमें पानी भी थोड़ा डाल दिया, जिससे ना चटनी थोड़ी गीली भी रहे। आज भी मेरे स्टूडेंट मुझे बहुत प्यार देते हैं, जब कभी मिल जाते हैं ना बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। मतलब यादें आती हैं वो पुरानी, जब हम सामने आमने बैठ के बातें करते थे और जो मैं बनाती थी वो खाते भी थे। बस मैं सोचती हूँ कोई ऐसा टूल आ जाए, सब कुछ तो आता ही है, कि हम आपको यहीं से आपको खिला सकें। आज मैं आप लोगों से एक सवाल पूछने वाली हूँ, मुझे सही सही जवाब दीजिए। जहाँ भी रहते हो दीजिए मुझे जवाब। ये वीडियो देख रहे हो तो जवाब देना बनता है। मैं बहुत सारे वीडियो देखती हूँ कि पीतल के बर्तनों का बड़ा ट्रेंड हो गया है, मुझे भी बड़ा शौक हो गया है और हेल्दी भी चीज़ है, हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं तो यूज़ करना चाहिए। पर मुझे आप लोग ये बताइए कि खट्टी चीज़ें आप उसमें कैसे डालते हो, क्योंकि अगर आप इसमें टमाटो केचप भी डालोगे ना तो ये ज़रूरत से ज़्यादा साफ़ हो जाएगा। दही डालोगे तो अगर गंदा भी होगा बर्तन वो साफ़ हो जाएगा, तो वो डर्ट हमारी बॉडी के अंदर जाके नुकसान नहीं पहुंचाती होगी। अब मेरे आसपास कोई बड़ा बुजुर्ग तो है नहीं, तो आप सब लोग मुझे आंसर दीजिए और बताइए इसका मतलब ये डालना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए। मेरा मन अंदर से नहीं मानता है खट्टी चीज़ डालने के लिए, पर आपका क्या कहना है मुझे ज़रूर बताइए। <laughs> मतलब नॉर्मल चीज़ तो हम डालें, जैसे घी डाल सकती हूँ, लेकिन चटनी कैसे डालूँ मुझे समझ नहीं आ रहा। ये मैंने निकाल दिया, मैं अलग अलग थालियों में इसलिए सर्व कर रही हूँ कि आपको दिखा सकूँ, किसी में भी खाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये देखिए मैंने जो सिड्डू की जो कवरिंग की है ना वो बहुत मोटी नहीं रखी है, फिलिंग ज़्यादा रखी है, तो उससे क्या हुआ ना इसमें बिल्कुल भी कच्चेपन का टेस्ट नहीं आया, बहुत ही टेस्टी बना और अच्छे से स्टीम लग गई है ना तो बहुत ही बढ़िया लगे। मैंने इस तरीके से सर्व किया है। कैसी लगी ये सिड्डू की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप इसमें क्या वेरिएशन कर सकते हैं, एक्चुअल वो आटा अलग होता है कि नहीं, मुझे वो भी इंफॉर्मेशन दीजिए। आप वहीं के रहने वाले हो या आसपास के, आपने कभी खाया है, बनाया है, और कहाँ से आप इस वीडियो को देख रहे हो, मुझे ये सारी बातें शेयर किया कीजिए, मुझे बड़ा अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के।
वहाँ की ढेर सारी ऐसी रेसिपीज़ हैं जिन्हें कई ओकेजन पर बनाया जाता है, जैसे कि मदिरा, जैसे कि धामा। वहाँ पर जो शादियों में धामा बनते हैं बहुत ही स्पेशल बनते हैं और मदिरा भी बहुत अलग बनते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ छोले राजमा बनते हैं, लेकिन वहाँ पे मदिरा के नाम से कहा जाता है, वो इसलिए क्योंकि वो बनाने का स्टाइल ही बिल्कुल अलग होता है। तो देखा आपने पीतल के बर्तन में कैसे सजाया जाता है, वो भी मैंने सर्व किया है। और ये पर्सनली मुझे पनीर की फीलिंग, जिसमें कोई झंझट ही नहीं है, अक्सर घर में पनीर आलू होता ही है, तो आपको भी कभी सिड्डू खाने का मन हो तो आप अपने मनपसंद कोई भी फिलिंग डाल सकते हैं। वहाँ वो प्रीति जी कह रही थी जो शिमला से थी, वो ये कह रही थी कि यहाँ पर एक ख़ास चीज़ मिलती है, उसका नाम भी उन्होंने कुछ बताया मुझे, मैं पूछ के फिर से बताऊंगी। उसमें गुड़ डाल के मीठी फिलिंग डाली जाती है और दाल को बॉईल नहीं करते, दाल को भी पीसा जाता है, उसमें सारे मसाले डालते हैं जैसे मैंने ड्राई फ्रूट में डाले, और उसको पहले दाल को स्टीम दिया जाता है। जब उसमें भी आप टूथपिक डाल के देखोगे वो स्टीम हो जाएगी, उसके बाद उस दाल को सिड्डू में भरा जाता है, कच्ची दाल को नहीं डाला जाता है। तो जो बातें मुझे पता चली मैंने आपके साथ शेयर की। वैसे आपको इस बारे में क्या क्या जानकारी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब चलते हैं नेक्स्ट वीक हम कहाँ चलने वाले हैं घूमने, वो देख लेते हैं। अब थोड़ी सी पर्चियाँ रह गई हैं, आधे स्टेट ऑलमोस्ट हम घूम चुके हैं, तो थोड़ी पर्चियाँ रह गई हैं, देख लेते हैं अगले हफ्ते कहाँ घूमने चलते हैं। उत्तराखंड, चलिए बारिश का मज़ा लीजिए। और फाइनली मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद उन डेट्स में मैं उत्तराखंड में ही होंगी। <laughs> आगे पीछे हो सकता है। धनिया इतना महंगा है, वेस्ट क्यों करूं। ये देखो, एक जना तो खा ही सकते हैं। <laughs> अच्छा ओके। मदरा, मदरा हमने छोला, छोले का मदरा, राजमे का मदरा, हाँ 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 जी जी जी, thank you thank you Preeti ji, thank you thank you. <laughs> यही बोलती हूँ ना, स्ट्रीट फूड्स ऑफ इंडिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और।